तो इंदौर में ये पर्चे बांटे गए, जिसके बाद हमारे संवाददाता अखिलेश सोलंकी ने गृहमंत्री Narottam Mishra से बात की। क्या कहा उन्होंने, सुनिए।
जिस तरह से पर्चे बांटे गए, अमरावती स्टोरीज की बात की जा रही, धर्मांतरण का जिक्र किया जा रहा है, भगवा को एक तरह से आरोपी बनाने की कोशिश की, क्या कहेंगे आप?
ये जो भी विकृत मानसिकता के लोग हैं वो इस तरह के कुत्सित प्रयास करते हैं, पर मध्य प्रदेश में जो कोई प्रयास सफल नहीं होगा। हमने कल ही एक सौ तिरपन में केस रजिस्टर्ड कर दिया। मैंने निर्देश किए हैं, मैं कल इंदौर गया था कि सभी सीसीटीवी कैमरे इनके खंगाले जाएं। ये कौन विकृत मानसिकता का व्यक्ति, पहले भी ये व्हाट्सएप पे चलाया था और उसके बाद ऐसे बांटे, और जैसे ही इसमें पता चलता है सख्त कार्रवाई होगी, कड़ी कार्रवाई होगी।
सर, जिस तरह से हमने देखा एचयूटी से सिमी का कनेक्शन सामने आया और इस तरह के पर्चे भी सामने आ रहे हैं, तो क्या माहौल को जानकर के खराब करने की कोशिश? और आपने कहा कि मध्य प्रदेश,
मध्य प्रदेश में कोई माहौल खराब नहीं कर सकता, चाहे पीएफआई हो, चाहे एचयूटी हो और चाहे ये लोग हों। यहाँ शिवराज सिंह जी की सरकार है और कानून का राज है।
और इसी पर और ज्यादा बातचीत करने के लिए सीधा रुख करेंगे Bharat 24 के संवाददाता अखिलेश सोलंकी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अखिलेश, ये पर्चा हमने देखा, Narottam Mishra ने क्या कहा, उनके साथ आपकी एक्सक्लूसिव बातचीत भी सुनी, लेकिन ये पूरा घटनाक्रम जरा सिलसिलेवार तरीके से बताइए, ये पूरा मामला प्रकाश में कैसे आया, इसके बाद जहां मस्जिद ये पर्चे बांटे गए थे वहां के लोगों का रिएक्शन क्या था, और क्या इस मामले में अभी तक कोई पुलिसिया कार्रवाई भी हुई है?
देखिए, ये परसों रात से पूरा घटनाक्रम शुरू होता है और मैं आपको थोड़ा और बैकग्राउंड में ले जाऊं। ईद की नमाज जब भोपाल में हुई थी उसके बाद भी महिलाओं को आगाह करने के लिए बाकायदा बैनर लगाए गए थे कि कैसे बेटियां ट्रैप हो रही हैं, बेटियों को बचना चाहिए। ये उसी का एक तरह से फॉलोअप है। इंदौर में बाकायदा बेटियों को खुला खत लिखा गया और ये कहा गया कि हिंदू जो हैं या RSS और बजरंग दल जो है वो ट्रैप करने की कोशिश कर रहे हैं और अमरावती का जिक्र किया जा रहा है महाराष्ट्र का, जहां पर आज आठ सौ लड़कियों के धर्मांतरण की बात कही जा रही है। हमें यह भी समझना होगा, जब भगवा लव ट्रैप का ये पूरा एक तरह से मॉड्यूल सामने बताया जा रहा है, उसके पहले लव जिहाद की कहानी चल रही थी, केरला स्टोरी भी हमने देखी और एचयूटी के जो आतंकी मध्य प्रदेश में गिरफ्तार हुए उसमें हमने देखा कि कैसे सौरभ को सलीम बना दिया गया, फिर उनकी बेगम को भी हिंदू से मुस्लिम बना दिया गया और आठ धर्मांतरण के मामले सामने आए। तो उसके बाद ये इंदौर की घटना, परसों रात को ये चुपके से पर्चे लगाए गए और धीरे धीरे ये पंपलेट बांटे भी गए, जिसको लेकर गृह मंत्री कह रहे हैं कि बाकायदा जांच हो रही है, सीसीटीवी फुटेज को खंगाला जा रहा है और एक सौ तिरपन की कार्रवाई के तहत जो भी दोषी होगा उस पर कार्रवाई की जाएगी। तो पुलिस अपनी तरफ से कार्रवाई कर रही है, जैसे हम खबर में बता भी रहे थे कि बाकायदा एफआईआर भी दर्ज हो गई है, तो पुलिस अपनी कार्रवाई कर रही है। लेकिन मालवा का जो इलाका है, हमें ये समझना होगा, बहुत ही सेंसिटिव इलाका है। सिमी का ये बड़ा गढ़ है। एचयूटी के आतंकी अगर पकड़ाते हैं भोपाल से, उनका कनेक्शन इंदौर और मालवा से ही पकड़ में आता है। तो जो मुस्लिम के जो फ्रिंज एलिमेंट्स हैं वहाँ पर बहुत सक्रिय हैं और कैसे समाज में जहर घोला जाए उसकी ये कवायद है और कैसे सेंटिमेंट को भुनाया जाए उसकी भी एक कोशिश है। तो जो मुस्लिम लोग हैं या मुस्लिम जो आम मुस्लिम है उसको कैसे धर्म की आग में धकेला जाए और धर्म के जरिए कैसे अपनी तरफ मोड़ा जाए उसकी ये पूरी कोशिश है। हालांकि पूरी थ्योरी के लिए यानी कि भगवा लव ट्रैप को लेकर कोई भी एग्जाम्पल सामने नहीं आया। अगर कुछ हुआ है तो उसका एग्जाम्पल भी सामने होना चाहिए। अगर मध्य प्रदेश में आप जिक्र कर रहे हैं, इंदौर में आप बात कर रहे हैं, तो कोई तो एग्जाम्पल देंगे कि ये बंदा है इसके साथ हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
हम्म हम्म।
गढ़ी हुई कहानी है कि 10 लाख पर ईयर 30-35 लाख लड़कियों का धर्मांतरण हो जाएगा, मुस्लिम से हिंदू बन जाएंगे, ऐसा हुआ कुछ नहीं। लेकिन इसके बाद कानून के तौर पर यानी कि गृह मंत्री बहुत सख्ती से इस पर एक्शन ले रहे हैं।
लेकिन अखिलेश, इसमें यह तो समझ में आता है कि पूरी पूरी स्ट्रैटेजी के तहत इस तरीके के पर्चे बांटे जा रहे हैं, क्योंकि इसमें यह चीज नोटिस करने लायक है कि एक तो जो इलाके जहां पर पर्चे बांटे जा रहे हैं और जो पिछला भी आपने बैकग्राउंड बताया वो तमाम मुस्लिम बाहुल्य इलाके हैं।
जी
दूसरा, इलेक्शन अपकमिंग है, भगवा लव ट्रैप का जिक्र किया जा रहा है और Narottam Mishra जो वहां के गृहमंत्री हैं वो लव जिहाद को लेकर देखिए किस तरीके से सीरियस रहे हैं, कानून का कानून की बात उनकी तरफ से की गई, कहीं ये उसी के रेपरकशन के तौर पर इन्फ्यूज तो नहीं किया जा रहा है उन मुस्लिम बाहुल्य इलाकों में?
बिल्कुल साफ तौर पर आप बिल्कुल सही लाइन पर हैं और ये बिल्कुल वैसा ही हुआ है। और बड़ी बात यह है कि लव जिहाद, लव जिहाद बहुत सुना गया, यानी कि लव, लव जिहाद की बात होती है तो एक तरह से ये जो, जो भी एलिमेंट्स हैं, जो भी चाहे वो सिमी के कार्यकर्ता हैं जो छुपकर ये सब हरकतें कर रहे हैं या जो भी लोग हैं, वो ये जताना चाहते हैं कि आप लव जिहाद का जिक्र करते हैं, आप मुस्लिमों को बदनाम करते हैं कि वो हिंदू लड़कियों को बरगला रहे हैं, आपके धर्म के लोग भी ऐसे कर रहे हैं, वो धर्म पर तो अटैक कर ही रहे हैं, RSS पर बजरंग दल पर अटैक कर रहे हैं और बजरंग दल पर लगातार अटैक हो रहे हैं, चाहे कर्नाटक की बात हो, खड़गे के बेटे ने जो स्टेटमेंट दिया वो भी आपने देखा होगा, केरला में कैसे चीजें आगे बढ़ रही।
हम्म
तो आप समझिए कि लव जिहाद का एक तरह से काउंटर है ये मुस्लिमों की तरफ से, या जो मुस्लिम एलिमेंट्स हैं, अल्पसंख्यक एलिमेंट्स हैं जो इस तरह से समाज को बांटना चाहते हैं, उनकी तरफ से ये काउंटर एलिमेंट है।
हम्म जी। हम्म हम्म
लेकिन इसको लेकर चाहे लव जिहाद की बात हो या भगवा ट्रैप की बात हो, दोनों थ्योरी पर पुलिस गहनता से जांच कर रही है।
बिल्कुल, और इसको लेकर कह भी दिया गया है, Narottam Mishra खुद ये कह रहे हैं कि सख्त से सख्त एक्शन लिया जाएगा और भय फैलाने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। शुक्रिया आपका बहुत जानकारी के लिए अखिलेश। देखिए, सीसीटीवी के आधार पर इस पूरे मामले की अब जांच की जा रही है, आरोपियों की पहचान कर उन पर कार्रवाई की तैयारी कर ली गई है।